Modi বাবু, আপনার পার্টিকে দিয়ে আগুন লাগাচ্ছেন। মনে রাখবেন, বাংলায় যদি আগুন লাগান, আসামও থেমে থাকবে না, নর্থ ইস্টও থেমে থাকবে না, উত্তরপ্রদেশও থেমে থাকবে না, বিহারও থেমে থাকবে না, ঝাড়খণ্ডও থেমে থাকবে না, উড়িষ্যাও থেমে থাকবে না।
mamata banerjee हार चुकी हैं, अपनी लोकप्रियता खो चुकी हैं, इसीलिए वो असंवैधानिक बातें बोल रही हैं। जो नॉर्थ कोरिया के प्रेसिडेंट हैं किम जोंग, वो अपने विपक्ष को बर्दाश्त नहीं करते, उसी तरह mamata banerjee अपने विपक्ष की बात को बर्दाश्त नहीं करती।
बंगाल को बांग्लादेश ना समझे Modi बाबू, आग से खेलने की कोशिश ना करें। और अगर ऐसा BJP करती है तो याद रखिए ये आग Delhi तक पहुंचेगी। mamata banerjee की ये कड़ी चेतावनी केंद्र को है। mamata banerjee ने केंद्र को डराने की कोशिश की है। mamata banerjee ने केंद्र को धमकी दी है, BJP को धमकी दी है, प्रधानमंत्री को धमकी दी है, केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah को धमकी दी है। बड़ी खबर आप देख रहे हैं, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि। और बता दें आपको कि mamata banerjee बंगाल में अपने तानाशाही के कारण सड़कों पर आ गई हैं, सड़कों पर उनकी इज्जत आ गई है। बंगाल BJP, बंगाल Congress, सभी लोगों ने mamata banerjee के इस्तीफे की मांग की है। आज कलकत्ता में BJP का एक तरफ विरोध प्रदर्शन है तो दूसरी तरफ बंगाल में Congress का भी विरोध प्रदर्शन है। अब हुआ क्या, पार्टियों ने सभी मिलकर कर दिया विरोध तो तिलमिला उठी पश्चिम बंगाल की BJP की तरफ से कही जाने वाली निर्मोही ममता, निर्मोही निर्ममता। और mamata banerjee आरजीकर मेडिकल कॉलेज में हुए जघन्य अपराध के बाद सवालों के लिस्ट में आ गई हैं। सुकांत मजूमदार ने Amit Shah को पश्चिम बंगाल की धराशायी, यहां शासन व्यवस्था पर चिट्ठी लिख डाली है तो तिलमिला उठी हैं। अब नए नए बहाने बना रही हैं, कह रही हैं उड़ीसा, बंगाल, मणिपुर, इसके साथ सब पर BJP क्यों नहीं कुछ बोलती है। आपको बता दें कि बिहार, मणिपुर, उड़ीसा, राजस्थान, हरियाणा, Delhi, मध्य प्रदेश सभी जगह को लेकर Modi सरकार को mamata banerjee ने चेतावनी दी है। तो भड़क उठे अलग-अलग जगहों के मुख्यमंत्री। आसाम के मुख्यमंत्री हेमंता विश्वा शर्मा ने कहा, हिम्मत कैसे की mamata banerjee ने असम को लाल आंख दिखाने के लिए, हिम्मत कैसे हुई mamata banerjee की असम को लेकर यह धमकी देने के लिए। इसके साथ सुन लीजिए, यहां पर मणिपुर में भी एन बीरेन सिंह ने कहा है, हिम्मत कैसे हुई ममता दीदी की यहां आंख दिखाने के लिए, हिम्मत कैसे हुई चुनौती देने के लिए। mamata banerjee को अब कुछ नहीं काम बचा है और यही वजह है कि असंवैधानिक शब्दों का उपयोग कर रही हैं। आपको बता दें केंद्रीय गृह मंत्री गिरिराज सिंह ने भी जबरदस्त हमला बोला है। पहले सुनिए उनको कि गिरिराज सिंह ने mamata banerjee को क्या करार दिया है।
बिहार लालू यादव हों, तेजस्वी यादव हों, Rahul Gandhi हों, इनके लिए बेटियों का बलात्कार बंगाल में नहीं दिखता और mamata banerjee के साथ दिखते, यानी बलात्कारियों के साथ ये टुकड़े टुकड़े गैंग दिखते। और बंगाल में mamata banerjee हार चुकी हैं, अपनी लोकप्रियता खो चुकी हैं, इसीलिए वो असंवैधानिक बातें बोल रही हैं, संघीय ढांचा को तोड़ रही हैं और उसके समर्थन में जो लोग खड़े हैं, यानी बलात्कारियों के समर्थन में, चाहे राहुल जी हों चाहे लालू जी हों, ना ये जुबान कोई लोकतांत्रिक व्यक्ति का हो ही नहीं सकता, मुख्यमंत्री का। mamata banerjee जो नॉर्थ कोरिया के प्रेसिडेंट हैं किम जोंग, वो अपने विपक्ष को बर्दाश्त नहीं करते, उसी तरह mamata banerjee अपने विपक्ष की बात को बर्दाश्त नहीं करती।
तो आपने सुन लिया, अब आपको ले चलते हैं राज्यों के मुख्यमंत्रियों की टिप्पणी पर। mamata banerjee को किस तरीके से भड़क कर इन्होंने जवाब दिया। सबसे पहले आते हैं असम के मुख्यमंत्री हेमंता विश्व शर्मा की। हेमंता विश्व शर्मा ने पोस्ट किया है और कहा है कि दीदी आपकी हिम्मत कैसे हुई असम को धमकाने की, हमें लाल आंख मत दिखाइए, असफलता की राजनीति से भारत को जलाने की कोशिश मत कीजिए, आपको विभाजनकारी भाषा बोलना शोभा नहीं देता है। केंद्रीय मंत्री और बंगाल BJP अध्यक्ष सुकांत मजूमदार ने भी ममता को निशाने पर लिया, कहा यह टिप्पणी असंवैधानिक पद पर बैठे किसी नेता की नहीं बल्कि राष्ट्र विरोधी मानसिकता वाले किसी व्यक्ति की हो सकती है। दर्शकों आपको बता दें, इन्हीं से सुकांत मजूमदार ने अब चिट्ठी लिख दी है। राष्ट्रपति ने भी कहा बस बहुत हुआ, अब बर्दाश्त के बाहर है। द्रौपदी मुर्मू ने खुद कमेंट किया है। उसके बाद से ही mamata banerjee को राष्ट्रपति शासन लगने का डर सता रहा है। राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग बंगाल में संदेश खाली के बाद जोरों शोरों पर हो रहा है। पहले से भी हो रहा था, लेकिन अब मुद्दे भी मिल गए हैं तमाम अलग-अलग पार्टियों को। और बता दें आपको, संदेश खाली के मुद्दे के बाद राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग ज्यादा तेज हुई और अब और भी तेज हो गई है जब mamata banerjee आरजीकर मेडिकल कॉलेज में हुए जघन्य अपराध के बाद घिर गई हैं। उन्होंने आरोपियों को बचाने की कोशिश की है और कहा है बंगाल के चलते आरजीकर मेडिकल कॉलेज में हुए हत्या के बाद इतना बवाल मचा है और अगर मेरी कुर्सी हिलाने की हिम्मत की तो मैं बाकी कुर्सी भी हिला दूंगी, किसी को पद पर बैठने नहीं दूंगी। ये साफ धमकी प्रधानमंत्री Narendra Modi को mamata banerjee ने दी है। आपको बता दें, उन्होंने साफ कहा टीएमसी से मैं अपील करती हूं कि वो सोशल मीडिया पर फैल रहे वायरल News को नजरअंदाज करें और ऐसी खबरों से कोई भ्रमित ना हो। कल टीएमसी के छात्र विंग स्थापना दिवस के मौके पर mamata banerjee ने सभी सरकारों को धमकी दी है, जबकि अपने राज्य में हो रहे यहाँ पर जघन्य अपराधों पर mamata banerjee कुछ नहीं कहती हैं। इसके साथ हाईकोर्ट से फटकार लगी, BJP बंगाल बंद का आह्वान करती है, वो सक्सेसफुल हो जाता है। कल बंगाल बंद का असर हमने देखा। यही वजह है कि mamata banerjee को अब तीखी मिर्ची लग रही है। आपको बता दें, यहाँ पर mamata banerjee को राष्ट्र विरोधी मानसिकता करार दिया जा रहा है क्योंकि उन्होंने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों को धमकी दी है। आप सोचिए, किसी राज्य के मुख्यमंत्री के रहते यहाँ पर ऐसे जघन्य अपराधियों को सजा नहीं मिलेगी तो फिर क्या होगा? आपको मुख्यमंत्री पद पर बने रहने शोभा ही नहीं देती, ये BJP कह रही है, Congress कह रही है। और यही वजह है कि mamata banerjee अब सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों को धमकी देती नजर आ रही है, जबकि एक बार भी नहीं कहा कि हाँ हमसे गलती हो गई है, हम अपराधियों को सख्त सजा दिलाएंगे। इवन mamata banerjee ने अपने आप को बचाने के लिए यह तक कह दिया। आपको बता दें कि यहां हम 10 दिनों के भीतर एंटी रेप कानून की बनाएंगे और अगर राज्यपाल ने इसको चुनौती नहीं दी तो हम राज्यपाल का घेराव करेंगे। राज्यपाल से खुद ममता की ठनी है, राज्यपाल ने खुद चिट्ठी लिखी है और कहा है अब बर्दाश्त के बाहर है, ऐसा लग रहा है कि मुझसे कुछ एक्शन हो जाएगा। दर्शकों, राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए BJP लगा, लगातार विरोध प्रदर्शन कर रही है और यही वजह है कि mamata banerjee को तीखी मिर्ची लग रही है। ममता तिलमिला उठी है, बिलबिला उठी है। आपको बता दें, यहाँ ममता के बयान पर उड़ीसा के मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी ने भी कमेंट किया है। उन्होंने कहा, आपको अधिकार किसने दिया उड़ीसा के बारे में ऐसे आपत्तिजनक बयान देने का? उड़ीसा एक शांतिपूर्ण राज्य है और यहाँ के लोग जिम्मेदार और जागरूक हैं। उड़ीसा के लोग आपके नफरत भरे रवैये, नकारात्मक टिप्पणियां और हमारे राज्य के प्रति असंवेदनशील रवैये को कभी स्वीकार नहीं करेंगे। ये थे तमाम मुख्यमंत्रियों के कमेंट जो मैंने आपको बताया। mamata banerjee अब बिलमिलाई हैं क्योंकि mamata banerjee के इस्तीफे की मांग तेज हो रही है। पश्चिम बंगाल के प्रति mamata banerjee की यह जागरूकता लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आ रही है क्योंकि उनकी जागरूकता कहीं ना कहीं केवल तुष्टिकरण की राजनीति में दिखाई देती है। आपकी क्या राय है, आप जरूर कमेंट के जरिए हमें बताइए। शुक्रिया।